पानी पी लिया है पानी पीएंगे और क्या करेंगे चलो नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब लोग मैं फिर एक बार आप सब के सामने हाजिर हूं मैं तीन टीचर रखें रीजनिंग में अकेला पड़ गया हूं आप लोगों को साथ देना है तो मुझे लगता है कि मैं रीजनिं पढ़ा के रहूंगा ठीक है यह ऐसा मेरे को लगता है बाकी मेरा भ्रहम है यह सच्चा ही है यह आप लोग बताएंगे वीडियो देखने के बाद क्योंकि अब तक फ्री वाली वीडियो को भी बहुत प्यार दिया है पैसे वाले में तो थोड़ी से जान ज्यादा फूकनी पढ़ती ही है ठीक है उसमें भी कोई सक नहीं है तो अभी पैसे वाली नहीं फरी वाली है और यहीं पैसे वाली रहेगी यूंद माने लो और उसमें क्या हीरे मोती और चांदी निकलेंगे चलो कि डाइस चेप्टर हम लोग लेंगे अरे बफरिंग आया एक बार नेट देख लिए एक बार देख लेना ठीक है बागी चल करिया तो अपने काम में फिर देख लेंगे नमस्कार प्लीज वाइट कलर यूज़ करो अच्छा वाइट कलर यूज़ करें मुझे लगता है यह वाइट से ज्यादा अच्छा यह है वाइट में कोर्स दिखाऊंगा सुलेबस दिखाऊंगा भी आपको फिर देखना की कौन सा अच्छा लगता है ठीक है और कुछ अभी लाइटिंग की वबस्ता और चल लिया और बहतर हो जाएगी अभी हमारी सकल जैसी भी आ रही है इ वह उसमें नाम नहीं ले पाया मैंने बोला था आपसे पर मैं भूल गया क्योंकि टाइम ओवर हो गया था मैं इसकी क्लास में नमशकार 290 मारके छोड़ोंगे क्या 234 आभारी आभार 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 बहुत प्यार बहुत प्यार आप सबको नमस्कार बहुत ते जी से कमेंट चल रहे हैं थोड़ी देर मस्ती कर लें थोड़ी देर मस्ती क्या एक इस्टोरी सुनाओंगा आपको बहुत कम सुनाता हूं साइद आज तक सुनाई नहीं है एक दो मि और एक बोलो ना भाई सुनाओ तभी शुरू करूंगा चलो सिले बस पहले आने से पहले मैं सोचता हूं कि कुछ आपको थोड़ा सा मोटिवेशन और पढ़ने के लिए एनर्जी दे दी जाए और हरूं वीडियो में उम्मीद मत करना कि मैं ऐसा कर पाऊंगा ठीक है क्योंकि ऐसे बहूत कम बंसरो करता हूं अपनी बसर बहुत कम बच्रेश करता ह्यूंत कर पहली बार पढ़े हों हैं सांट्स सब इपढ़कर थे वहां कि यार्थ दरे यूं क्या लक्सक्री मैं क्यों करूं मैंने सब कुछ कर रहा है ठीक है यह मास्टर मुझे क्या दे पाएगा रीजनिंग में यार अगर मैं नहीं दे पाऊंगा तो फिर आपके बार 5 में आने चीम तो तो आप थीक हो डिल्लीमें 25 Ay को चोन नहीं है तो आपको करते हैं ऑ पर टाइम मेंगा कर रहे हम पर टाइम कोई बाउंडिशन भी नहीं है हो सकता है हम कुछ कोश्चंस को आपको आपसे बहुत तेजी से कर दें पर कुछ कोश्चंस माली सरीज आ गई तो मास्टर के लिए दिन रात का जंजट भी बन सकता है इसमें भी कोई सक नहीं है ठीक है तो वह तो के एक अलग बात है उसमें आप होंगे तो आपको वीडियो देखने चाहिए बास इतना मैं कहूंगा कि जाए एक बार एक रिशी थे बहुत विद्वान रिशी थे पर विरद्ध हो चुके थे बहुत विद्वान थे बहुत ही जादा इसको बोलते हैं कि किसी आदमी को पता चला वह गणा विद्वान था बहुत ज्यादा समझे लिज़े वह आप हैं कि बहुत यवागा आ angry योपूव भूर्डए दो नहीं हुआँ पर करिए तिके कि अब है वह वगष्वां आधमी था वग्रम नहीं आता नहीं आता मिलद्भान में नहीं आता उस अधमीप भी नहीं नहीं था रिसीमय तो हो इस inspa da mês तो ने बड़े हैं मुझे कितना भी अनलु सही मज़े कुछ ना कुछ देही देंगे मुझे कुछना कुछ सो देंगे तुमिज उनके पास जरूर जाना चाहिए ठीक है वो चले गए और जोड़कर बोले कि मुझे आप अपना सिस्से स्विकार करें लेकिन उनके इस बारे में ले दूं अपने से आप खुस हो जाओगे तो उसका नाम ले दूं तो उस टाइब का था वह रिशी मतलब रिशी ने भी उसका नाम सुन रखा था कि बहुत विद्वान व्यप्ति हैं उन्होंने रिशी ने एक बात बोली यार यह मैं इसको ज्यान तो दूंगा पहले देख यह ज्यान देने लाइक है भी यह नहीं है ठीक है तो उन्होंने क्या बोला कि आपका जितना भी जिए जो भी जीज़े आप जानते हो इसी बुढ़े हो चुगे थे बहुत विरध्ध वस्ता में थे आप पें जितना भी ज़िए वो सारा लिख लाओ जितना भी कुछ छु वो चले गए अपने ज्ञान को लिखने बना लाए इतनी मोटी किताब रिषी के पास पहुचे जी मेरा इयरा ज्ञान लीजिए बहुत सभाल के लिखा दो चार च्छह साल में ग्यान की किताब भरी उन्होंने बहुत कुछ सोच के बहुत ग्यान का भंडार था उस व्यक्ति बहुत मोटी किताब लिख डाली लिख तो डाली अब रिसीव नहीं बोले यार एक बात सोचो मैं इतना विरद्ध आदमी तुम दो साल पहले मुझे से मिलने आये थे मैं पहले विरद्ध था और भी मैं विरद्ध हो चुगा हूं और मैं बिलकुल खाट में लेटा हुआ हू मैं बोला तो ठीक है गुरुजी मैं कुछ कम कर लाता हूं मिनमन बाते चाट लाता हूं तो फिर से आये फिर से दो बहीने ले गए क्या छोड़ू क्या लिखूं मुझे तो सारी बाते फिर भी इंपॉर्टेंट लिखा और फिर एक पतली से किताब बना लाए इतनी है विस इसको पढ़ने लाइक भी नहीं हूं मैं इसको भी नहीं पड़ पाऊंगा वो कहे अब तो बड़ा मुस्किल है गुरू जी आपको इसको और छोटा करके लाओ रिशी मैं वह बोला कि और छोटा करके लाओ वो और गए फिर वोला यार मैं क्या लिखूं वह कैई पिर भी म गुरू जी के पास जाके बोले अब तो मैंने एक पेज में लिख लिया है तो गुरू जी बोले कि अब तो मुझे कानों से सुनना भी बंध हो गया है मैं तो यह भी नहीं सुन पाऊंगा अभी और छोटा करना पड़ेगा और कम करो तो फिर उन्होंने बोला ग्रुजी एक पेज और था वाइट पेपर यह हूं मैं भर दो मुझे नहीं है कुछ भी ग्यान मैं हूँ एक कोरा कागज रिशीले बोला कि आज आज आप मेरे ग्यान के लायक हुए हो लेकिन अब मैं आपको ग्यान नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मेरा चलने का समय हुए है द आप यह छोड़ दो आप उसके सामने कोरे कागज हो अगर आपने गुरु माना है या तो मानो ही मत या आपने आपको सीधा पेपर नवे ठालो किताबी ग्यान लो ठीक है चले जाओ ठीक है अगर किसी को माना है तो फिर आपको यह तो करना ही पड़ेगा कि आप उसके सामन भी शीखनी होगी ठीक है बस आपको गुरू चुनने में देर नहीं करनी चाहिए गुरू जो आपने चुना है वो बैस्ट होना चाहिए उसके चुनाव में थोड़ा सा टाइम लगा लो पर अगर एक बार चुल लिया तो फिर सब कुछ उस पे छोड़ दो ठीक है और मैं यह भी एकसेप्ट है क्योंकि हमेंने गलती किया आपको पढ़ाने में ठीक है और बढ़ाई करोगे तो वह भी तारीश के काबिल होंगे फिर हम ठीक है बहुत बाते हो गई अब मैं आपको सिखाता हूं आज का पहले दिखाता हूं रीजनिंग का सलेबस कैसा लगा आपको मेर मोटिवेशन का हो या आपको कही एक छोटा सा ज्यान इस टाइप का दिया है क्योंकि आप अपने आपको थोड़ा तीस मार्खान ना समझों ठीक है चलिए रीजनिंग सलेबस जानना बहुत जरूरी है कि रीजनिंग सलेबस क्या है तो हम वह सीखते हैं जरा आजा भीया कर अरे कहां गया आएगा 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 तो यह ठीक यह राजी आगया वाइट वाले आजाओ भी या वाइट वाले दिखाऊंगा कैसा चमक रहा देखना अब हाँ सही सचमक रहा है ठीक है लिखवाया तो मैंने बढ़ी है विचारा सजा के बहुत मैनत किये एक बच्चे अब चैने लिखने में दोस्तो निकों हए पहले भी करा ना था यही सब चीजे थी और भी वही चाले लेकिन आप देखो चैप्टर वन डाइस चलेगा इसके बाद घड़ी शुरू करेंगे कलेंडर शुरू करेंगे घन घनाब भी पढ़ाएंगे संकेतिक भासा परिक्षन और पीछे ले जाओं पढ़ा चुका हूं ठीक है मैं उन चैप्टर्स को यह नहीं कि मैं इसी किरम में पढ़ हुआ है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है मैं यहां था मैंने इसके बाद कोई बात नहीं मैं सुरू कर रहा हूं कोई यह सब चीज़े आएंगी अब जब सुरू से होनी चाहिए तो आकरती ऐसे लिखी जाती है रहें के पर कोई बात नहीं आईसा आप माफ कर दो टाइप इस थोटी मोटी गलतियां कर देते हैं तो यह सब कुछ आपको सब कुछ देखने को मिलेगा पढ़ने को मिलेगा नॉन वर्बल वर्बल नॉन वर्बल दो पार्ट में रीजनिंग होती है वर्बल मतलब भासिक रीजनिंग नॉन वर्बल मतलब चित्रवाली रीजनिंग तो य नहीं लेनी है आपके एक्जाम से पहले सब कुछ नहों जाए आपके कोर्स में जो भी कुछ आता है आपके कुष्टन के साथ जो भी प्रिविस यह उन सब को मैं करवा दूआ ठीक है आगे बात करूं यह करना कंपलीट करना यह सब में आता है इससी भी 25 की वह में निगे तो कि क्या दमदार मौक टेश्टर ऐसा ही पेपर आपको मिलेगा और बहुत जल्दी आपको एप पर मिल जाएगा और तब बताना कि आपको कितना हो पाराई स्कोर और अगर आप उसमें 300 के आसपास भी हैं तो आप आज भी लग जाओगे युप ऐसा ही मैं बता रहा हूं अगर 300 के आसपास ले आई 400 वैसे ठीक है चले दिल्ली में अगर ऐसी कर दिया आपने जो मैं मौक टेश्ट दूंगा तो आप आज ही लगने लाया हो ठीक है और नहीं तो को रहा कागज समझ के खुद को स्टोरी की तरह पढ़ लेना पढ़ने आ जाना ठीक है चलो और लाइव आ नोट्स बनाने लगोगे तो आठ गंटे की पढ़ाई है यह नहीं कर पाऊगे आप सिर्फ समझो नोट्स हम देंगे बिल्कुल हैं रिटन भी देंगे और टाइप की कोसिस करेंगे वह भी आपको प्रोवाइड कर रहा है ठीक है चली बफरिंग और यह सारी समान गुणों कि आकर्ति आ पहचान ना क्या होता है सारी चीजें आपको के साथ दिखाओंगा आकर्तियों का तार्की क्रम मेरे लिए नौनवर्वल पढ़ाना है ना मेरे लिए मेरे बहुत बड़ा काम नहीं नोनवर्वल पढ़ाना मैं चाहूं तो इसको आपको 10 दिन में खतम करके दे वीडियो दूँगा तीन घंटे चार घंटे का जिसमें सारी रिवाइज हो जाएंगी सारी आकरती फिर आपका बहुत जबर्जस त्यारी करने का मन करेगा और दोस्तों एक चीज आपको दिखा दू बिंदु इस्थति यूपी ऐसाई के लिए इस पेसल है एक कोश्चन आप आपका फसना ही फसना है इसमें से नया बनाया उन्होंने ठीक है ऐसे माल लेना आकरतियों का गोड़ने रूट रोटेशन यह तो कहीं भी पूछा जाता है ठीक है तो आप समझ सकते हैं जेल वार्डर वाली बच्चो या दिल्ली पुलिस वाले सबसे पहले तो यही एक्ज है कि जब भी रिविजन की जरूरत फीलो वीडियो मत देखना प्रेक्टिस सीट जो आपको दूंगा वो पीडिएफ कर लेना दुबारा वीडियो का रिविजन उसी से हो जाएगा ठीक है आपका टाइम बरबाद बिल्कुल नहीं करें क्या इसमें भी 5000 पहुचा होगे क्य तरा उतर सकता हूं क्या यतना उमीद आप लोग मुझसे कर रहे हैं ठीक है चलो तो रिजनिंग से लेबस डिसकेस हो गया एक एक चीज डिसकेस हो गई आज जितनी भी क्लास चलेंगी सब में से लेबसी डिसकेस करवाने को बोला है मैंने हर सर से हर चीज से आज के टीचर आपको जी एस में बेस्ट से बेस्ट मिलने वाले हैं एक एक किलास में आप पंजों पे ना खड़े हो जाओ ना मजा ना खड़ा हो जाए ना बता देना कमरे में कैद कर लो सारा टाइम हमें दे दो हमारी जिम्मेदारी है रिवीजन कैसे कराएंगे टेस्ट कब लेंगे बहुत आसान है और बात करो दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल की असान है आप सोच लेना समझ लेना कि भाई मैं आपके लिए यह नहीं है कि बस रिटेन करा दिया हमारी जिम्मेदारी खतम नहीं मैं आपको वहां भी टिप्स दूँगा फिर फिजीकल के पीछे लग आच बजे के बाद कोई क्लास नहीं होगी वह सिर्फ और सिर्फ आप एक घंटा दो घंटा अपनी रनिंग के लिए अपनी सेहत के लिए निकाल लो यह निकाल लड़कियां करें ठोड़ा सा ठीक है नहीं तो फिर आपको मुश्किल हो जाए कि क्यों पीस दिन के अंदर-अ कराने की कोसिस रहेगी उनकी ठीक है तो यह थोड़ा सा देख लो चलो आगे बात कर लो क्या दिल्ली पुलिस की रीजनिंग के सलेबस में लेकर आया हूं क्योंकि इसमें कुछ सेलेक्टिव हैं और बच्चे यह सोचते हैं इसी को क्यों डिसकस कर रहा हूं मैं और तो नही से इनहीं चैप्टर वो इनीचेप्टर्स को जिस भी क्रम में बढ़ां तो बता देना आप ना कर के आओ तो अलग ठीक है ठीक है ठीक है तो यह रीजनिंग आपको समुझ में नहीं आएगा जो मैं आप से बोलना बस वो कर ले ना नहीं तो आप यह फस जाओगे कि यह चैप्टर कौन साइजी यह कौन सा चैप्टर है यह सारे चैप्टर में उसमें डाल दिए ठीक है अपनी ही किया दिन रात भागें मैंने 15 अगस से लाइव आने के वादा किया था मैं आगया कब लाइव चार दिन पांच दिन पहले एक्साइटमेंट इतना कम पुरा हो गया क्यों रोकें बच्चों को त्यारी करनो दोगा ठीक है एपको बाद में विक जाएंगे नहीं विकेंगे ठीक है मॉप टेस्ट के लिए और भी मेनत करनी पड़ा लास्ट में कर वाएंगे ठीक है तो लगा देंगे हम वह आप में लगा देंगे ठीक है चलिए हां डाइसel चैरवन लगए यह जागन लगए बहुत है देखते हैं यह होता है पासा बोलते इसको हिंदी में पासा में पासा वह वाला संजेत वाला पासा नहीं लूडो यह वाला लूडो तो बहुत होगा आपने मैंना तो खेला है जब छोटे से थे आप तो टाइम भी नहीं मिलता है एक का उपर भी आ है सर लूडों खेल दो साथ में ने क्या कि चलो यार क्या लूडों खेलना चलो ठीक है यह देखो छै चार तीन एक तीन छे दो यह बिंदू भी हो सकते हैं तोटल एक पासे में एक डाइस में छह फलक होते हैं यह आपको जानना चाहिए ठीक है एक डाइस में अगर आपसे कोई बूछे कि आपको इसमें देखिए फलक तो इसको बोलते हैं यह सतय जो होती है सतय सतय सर्फेस ठीक है अगर आपसे कोई पूछे इसमें कौने कितने होते हैं कौने यह कौने हैं अगर आपसे ऐसा भी कोई 3 दी में बोच आएगा तो कॉने कितने होते हैं अगर मैं आप से बोलू तो आठ गुंझरे ना यह दिखने कितने आपको 537 इðर और एक उसके नीचे भी तो होगा से इसके नीचे वाला या यह यह कभिसोच और बना पूछा जा सकता है आपको हर चीज जाननी चाहिए तो यह होता है बारे कूर होती है मैं नहीं सोचा तक में आपको आके पढ़ाऊंगा पर पता नहीं भगवान सद्बुद्धी देरा हो सकता है मैंने बिल्कुल सोचके नहीं नहीं आया कि यह चीज पुड़ा होगा ठीक है अपने दिमाग में आई सोचा यह बच्चों को पता होने इस पासे को देख करके साइद कुछ उपर से संदेश आया है आगे देखते हैं कि आगे देखते हैं हमारी वीडियो को 4737 लोग एकदम लाइव देखेंगे ऐसा कोई सोच सकता था 3225 लाइक होंगे 29 लाइक होंगे ऐसा भी नहीं सोच सकता था उतने लाइक करेंगे जितने देख रहे होंगे ऐसा सोचता हूँ मैं ठीक है पर चलो आप भी हमारे बच्चे लाइक ने भूल जाते हो तो आपका घलती माहारी माक कर देख रहाएकad चलो अब देखना कि DA's में आंपको बनाना सिखाता हूं बनाना क्या ज़रूरि यह बनाना हां मैं डाइफ को आपको तीन पार्ट्स में एक होता है open 10 अगर मैं बोलूं एक होता लेस उपन डायस और में च्छे के खुल के रख देगा उसको हम अलग पड़ेंगे ठीक है आज में सिंपल वाले डाइस में कितने तरह के सकते हैं और फिर पहले मैं आपको इसका बेसिक बता देता हूं फिर कोश्चन की भरमार करेंगे वही पीडिया आपको उस पर मिल जाएगी आप पर क्या अभी डाउनलोड कर सकते हैं कर सकते हो आज जो कमेंट की स्क्रीन ऐसे लगा दिया सामने और विल्कुल ऐसे लग रहा ह फस्ट ऑफ फस्ट टैप कि फस्ट टाइब कि है है कि अगर मैं 20 की बात करूं तो यह क्या होगी दोस्तों देखना नजरा पवंड बाश्चन मानक पास होता होती से से Фक्त कि मानक पासा मैं उसको इसके बाधु बता दूँगा मानक पासा枉त बहुत在बहरत चीज है बताने मैं लिख देता हूं इसके अंदर वाइट कलर से यह देखिए तीन दो पांच छे चार तीन यह मैंने लिखा इसके अंदर और कलर भढ़ दिये आप समझ जाएए कि भाई यह जो है इसमें पूछता क्या है तीन भी पासे आएंगे चार भी आएंगे चार से ज़्यादा तो मै क्या होता है क्या करना होता है कि आपको जो सबसे आसान तरीके लगता है मैं उसी से बताने वाला हूँ वह यह आसान लगता है कि देखिए जो comment होता है इनमें एक comment होगा वही फरस्ट डाइप होगी जहां एक क्मन होगा तो वह फरस्ट टाइब होगी एक अंक कॉमन नहीं तो देखिए पता कैसे चलेगा यह फर्स टाइब का है तो एक अंक जहां भी कॉमन होगा वह फस्ट टाइब होगी और फस्ट टाइब में अब फस्ट हो या 2 या 3 मों पूच스큰ा यह कि आप जो है 6 भिप्रीत बताओ 6 के वप्रीत सतय पर कौन सा ऑगा पॉजिट साइड अपॉजिट साइड इंक क्ऊन सा सब लोगों कर लिया होगा कोई बात नहीं अब देखिए एक चीज जान लो बस एक चीज जो बहुत जगे काम आएगी वह क्या है कि दोनों में एक तीन के साथ दो भी दिख रहा है अभी मैंने आपको पासे का चत्र दिखाया था पासे कहा गया इसी महीं था उपर ठीक है दिखाता हूं कि देखिए जो चीज यहां रहेगी वह कभी इसके साथ दिख सकती है जो इसके अपोजिटिव है वालो छह के नीचे पांच है तो पां पासे कि तीन स्थिति दिख सकती है आपको तीन फलक कैसे भी रख लो टेडा तरिच्छा आडा देखें यहां भी देखो ठीक है कैसा भी पासा रख लो आपको एक तरफ से तीनी साइड दिख सकती है अप जू घूम जाओ ऐसे लंबे हो जाओ पासे पर फिर तो चार भी द नहीं होगा मतलब चार भी नहीं हो सकता क्योंकि चार इस साइड आ गया है बस मैं इतनी सी बात कहना चाहरा हूं आपसे यह बात समझे में आ गई कि नहीं तो तीन के अपोजिट तीन दोनों मारा यह एक ही पासा है एक पासे को एक बार फैका तो हमें यह अंक दिखाई दि बार फैक जारे एक बरें दिखा एक फिर फैका फिर फैका फिर फैक भी आता है ना चले तो उसी तरहीं ज से मैं कहना चाहरा हूं यह Women इस साथ दो बीा पांच भी दिग्या जो इसके मैं है यहां पर वह वहां चला गया होगा तो तब भी नहीं दिखेगा तो आपको यहां भी दिख रहा है तो इसका मतना तुक्रशन दिखाओगा कैसे लिखाता है पूरा प्रश्शन दिखाबंगा थो तीनके पॉजट होगा वो अंख होगा जो यहां पर नहीं आया है यह बात जान लो बस इन कहलो पर बोले और यहां पर नहीं दिखाई देए रहा है तो उसी प्लवा या फिक को फोर फोर और पर यहां तो 6 ही नहीं तो हम यहीं कह सकते हैं वस अगर इस टाइप से मैं करना चाहूं कि भाई 6 के अपोजिट ना तो 3 हो सकता ना चाहूं कि इस कॉंसेप्ट से जो भी बताई है बिच्छा दोगे सवालों को बहुत तीन के विप्रीट एक क्यूं है क्योंकि वो उसके साथ नहीं दिखाए रहा और जो नहीं दिखा वो समझ जाओ वो अपोजिट हो सकता है ठीक है चलिए तो 3 की 6 के विप्रीट ना तो 3 है ना चार है नहीं है ना नहीं है ना तो फिर 6 के तो 5 भी हो सकता है और दो भी हो सकता है उत्तर या तो 5 आएगा या दो आएगा लेकिन इस टाइप से क्लियर नहीं कर पाए इस टाइप से हम सिर्फ कॉमण वाले का की लिए कर सकते हैं क्योंकि हमने वहां चार निकाल दिये 5 वह खोड़े 6 एक बचता है लेकिन यहां 2 बच बता देता हूं कि जो भी common अंक है जैसे तीन है तो तीन को clockwise लिखो या Anticlockwise लिखो तीन के बाद common अंक पहले लिखना है बस याद रखना common पहले लिखना है टाइप वॉन सिखा रहा हूं सबसे इंपॉर्टेंट टाइप वन नहीं है तीन का करोगे चार का करोगे टाइप 1 ही है सबसे इंपॉर्ट है टाइप 2 और टाइप 3 तो कुछ है यह नहीं ठीक है तो टाइप 1 समझ लो टाइप 1 समझ लो जरा यह साधान पासे की बता रहा हूँ ओपन डाइस मनक पासा भी नहीं शुरू करा है सिर्फ और सिर्फ साधान पासा बता रहा हूँ अभी तो आप देखना जरा कि भाई यह जो 3 है तीन से शुरू आत कर दूँ और मैं उल्टाई क्यों चलो मुझे तो सीधा चलने की आदत है घड़ी की साइड को चलने की आदत ह घड़ी तो एसे चलेगी तिन के बाद पांच लिखना चींए यह पांच के बाद दो लिखना चींए फिर तो तीन आ जाएगा कुल मिलाका के हमने ट्रू क्लॉकवई लेक है और या referred यहांँ भी ट्रूकवा को हमेसा कॉमन से करेंगे इसमें भी तीन पांच डो 3-6 सकश् उल्टा चलो बस इतना कर ले ना अगर इसमें उल्टे हुए हो तो इसमें सीधे मत हो जाना इसमें पी उल्टे ही रहना ठीक है और उल्टे सीधे बना दिये ना तुमने पेपर वाला आपको उल्टा सीधा करके ले लेगा आपकी चलो कोई बात नहीं Тीन, तीन के बाद घड़ी फिर चलो 6 और 6 के बाद दो, 4 थीक है? तीन, छे, चार किलियर है वाई? ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है तो 4 के अपोजिट 2 5 के अपोजिट 6 यह अपोजिट आ रहे हैं और 3 के अपोजिट वो वाला उंक होगा जो यहां आया ही नहीं है कि तीन तो दो ज़ेजह होगा नहीं किसी भी डाइस पर तो तीन के अपोजिट एक पाँच के छह दो के चार आप समझ जाईएगा आपका काम खत्म ठीक है आपको किसका चाहिए छह का चाहिए बस टीप के लिख दो पाँच आगया जी आपका तरहे जो मेरे offline वाले बच्चे हैं हाथ खड़ा करके बता दो आप देख रहे हो की नहीं देख रहे हो हाथ तो और भी खड़े कर रहे हैं तो सालूरानी नहीं आप तो नहीं हो offline के चलो अरे बता दो ऐसे हाथ खड़ा कर लो लाइक ऐसे दबा दो तुम हाथ खड़े वाली पिक मिलेगी नहीं इसमें ठीक है तुम ऐसे बता दो ऐसे लाइक यहां तो दबाओ महां भी दबा दो ठीक तो ओफलाइन वाले बच्चे ठीक है भाई बहुत बढ़िया हाँ जी अरे वाँ ओफ-लाइन वाले ढेर आ गए तो नाम लेना चाहता था आपका पर क्या करूं कमेंट बहुत तेजी से भागने लगे अफ-लाइन वाले वीरान भटक रहे थे अब क्या करते पर वो तो सारे यहीं आ गए तो फिर तो आप वही करेंगे जो अफ-लाइन में करते थे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कोई दिक्कत नहीं बहुत खुसी हुई मुझे कि आफ-लाइन जो मुझे फीस देते थे वह यह यहां मौजूद है उनके प्रति जिम्मेदारी ज्यादा है ठीक है पर यहां तो बरबारी ही निवापना क्योंकि फीस तो उनसे भी लूंगा जो नहीं लूंगा चलो ठीक है यहां कहना ठीक नहीं पुब्लिक उस पर बहुत फीस की बात हो गई चलो आप पैसे की मामला कभ अगर मैं आपको इस टाइप का एक और पासा बना के देए धूँ क्या मुझे सेकिंड में उत्तर दोगे पांच सेकिंड में भश टायप का है कि नहीं पहले तो यह देखना क्या मुझे आप दोगे सवाल का एक सेकंड में, चार, तीन, दो, पांच, चार, छे, इसमें मुझे चाहिए किसका अपोजिट, चार के अपोजिट, चार के विपरीत, एक सेकंड में उत्तर चाहिए, एक सेकंड में, चार के विपरीत, चार के अपोजिट, कौन सा है, एक सेकंड में उत्तर, पढ़ लो आज तो कोई नहीं धूंड रहे हैं कोई नहीं चलो सभी है बता दो चार के विपरीत कौन सा है सबने दे दिया दो सेकंड पांस सेकंड में उत्तर आये हैं बहुत अच्छी बात है एक या जी एक आया सब का तो मुझे बताने की जरुरत है क्या यह तो वही सिंपल जो सबसे साधान बात है उससे हलो गया चार के पोई ना तो तीन हो सकता है ना दो ना पांच न छे फिर तो एक ही बचा तो आपको डाइस गुमाने की जरुरत नहीं है इसमें तो और गुमा लो तो भी वही आएगा ठीक है और गुमा के करना है अब भी कोई बच्छा पां फ्रेंड बहुत मिलेंगी नंबर आ जाया का बस एक बार आजाओ बहुत मिलेंगी बहुत बन जाएंगी लड़किया फ्रेंड अपने आप आपसे दोस्ति करना चाहेंगे बेरोजगार हो अपना बहार उठानी पारे उसका तब उठापाऊगे चलो तो चार दो तीन चार तीन के पाइस दो के च्छे चार के क्या चार के वह जो यहां नहीं आया तो यह आप ट्रिक से टाइप से जैसे करना इन सब का पोजिट फर्स टाइप की खास बात यह आप किसी भी अंग का पोजिट बता सकते हो अगर एक को मनाया है तो आप किसी भी अंग का पोजिट बत असकते हो ठीक है बात चलो ज्यादा स्रेयों ठीक है अब आप देखो अब एक और मैं आपको Second Time बताने वाला हो पॉस्ट ने दुआ दुआ कर दी दुआ नहीं आग लगा दी थीक है दुआ हम नहीं करते हम दुआ करते ही नहीं हम तो आग लगाते हैं चलो आगे बताते हैं क्या भाई दुआ में त्यार किसी आख फोड़ नहीं है आग लगाएंगे जाड़े आ रहे हैं चलो कि यह देखो यह देखो जरह एक बार देख लूँ पांच छे तीन दो फिल्टेन पांच यह क्या है लिख दू सेकंड ताइप पहचान लोजरा क्यों इसको सेकंड टाइप क्यूंड लिख दिया कोई बच्च बताएगा ग्या उडशन्चास च्छाफिश्य गटगे कोई बाद नी बोर कर दिया हो अगे थोड़े से चलो लड़की वाली वात पर बढ़े थे वह अब देखो जो रहा है सेकंड टाइप क्या है सेकंड टाइप क्या है पहचाल दी होगी आपने आप तो बहुत एडवांस हो आप एडवांस हो पाच तीन अब तक हम सिर्फ एक ही कॉमन देख रहे थे अगर मैं इसको उसी टाइप से क करने की कोशिस करूं पहली ही वाली टाइप से तो मुझे क्या दिक्कत आएगी मुझे एक दिक्कत आएगी मैं सुरुआत पांच से करूं या तीन से करूं यह दो करना तो प्र हम क्या करेंगे सबस्क्राइब में हमारा जोंग comment होते हैं एंए हम उन दोनों को लड़ाई करवाते हैं हम सबस्वतMO हो topics गंए यह बच्ट किसी की भिआ यह बखला तक तहसा का ठीक है तो वह ही कर रहा हूं यह हम कौणसे को रखें हम दोनों चेह identified तो फिर आप से 6 के opposite कोई पूँछेगा तो 2 और 2 के opposite कोई पूँछेगा तो 6 हो जाएगा 5000 हो जाएंगे क्या रहे तो मुझे लग रहा मैं थो पीछे छोड़ेंगे 6 के opposite 2 और 2 के opposite 6 कहीं सो के उठगे न कहीं जन्हें 6 के 2 और 2 के 6 घवारियो ? CC шय के विपरीच बताओ , 3 के विपरीच कोई पूछेगा , यह आपके answer होALLY qualified 5 कोई बताओ , इसमें मुझे पता है यह सवाल आपके दिमार के 5 जो पहली बार पढ़ रहे हैं जो जानते मुझे उनके मनिया आना होगा एक option होगा आपके पास नाyan आकड़ हुससे लगा के आजाओ पर इससे पहले एक चीज और ढूट लेसा टूंड लेना झाला के है उसे पता यंकित भाटीन आकड़े अप्रियाप्त बता दिया होगा इसमें ठीक है पर आपको आपको इस पर जाने से पहले एक और ढूड़ना पड़ेगा पांच के अपोजिट यह सच बात है हम किसी एक अंग को नहीं बता सकते लेकिन जो मैंने सबसे साधान बात बताई थी सबसे का यहां कर पांच के अपोजिट ना तो 3 हो सकता है ना 6 हो सकता जो पांच के साथ दिख रहा हो हो एह नहीं इसकता पांच के यह था यक्यों या क्या होसकता है कौन सा बच गया चार तो अगरकिसी मess втор रख ए option और इसको उपर लिखेगा मुझे पता है तो वो फिर एक या चार या slash लगा के लिख दे तो आपका उत्तर इन दोनों में से कौन सा सही होगा यह वाला क्या कुछ समझे एक या चार अगर आप समझ पाए तो मैं कहूंगा second type में कि इससे ज्यादा कुछ नहीं पूचता उसी कोई है जो बचा है ठीक है पर यह आपकी safety के लिए है कि आप वह पांच के पूछा या तीन के पूछा अगर तीन के पूछा तो कौन सब्सक्राइब करते ही नहीं है तो कर सके हैं नोगे कोई क्लास थोड़ी आ जो डस बजे इसमें तो आरा पढ़ाने में 5063 होगे 51 होगे लड़की वाली बात करने पड़ेगी है चलो ठीक है लड़कियां आज कल कमेंट कम कर रही है हमें देख रहते हैं भाई दिल्ले पुलिस में लड़कियां कम जाना चाहते हैं जो तिरावत आई लड़की और भी आई है को मले पड़ी नहीं जा रहें इस प्यूकोसिक तो कई बार ले लिया नाम चलो और बताओ और बताओ काजल मावी चलो सालू ठीक आर यह लड़की लड़कों के नहीं लूगा वह मुझा पताओ उन्हानाहीं पड़ेगा उन्हानाहीं पड़ेगा है हमारी चलो बहुत बड़िया भई कुछ लोग तो ऐसे हैं जो दिल से जुड़े हुए हैं यह सभी दिल से जुड़े हैं लगातार 5000 पर चले हो और दिल आज जीतना था आपका और लाश्ट तक जीतेंगे तीन महीने चीत रही जाएंगे हर रोज नया जीतेंगे हर रोज फट जाएगा अगर आपको बीक में कुछ ऐसी बात ना बोली जाएं तो फिर आप इतना लोड़ियब ले जाओ यूग क फिर आप नहीं कर पाऊगे तो नहीं पढ़ाई कर पाऊगे गया तनाव होगा और तनाव होगा तो नीद गायब होगी बिमार पढ़ोगे और कुछ नहीं कर पाओगे ना फिजीकल आप से होगा ठीक है तो आप बीच में थोड़े से हसगुले से चलने दे करो ठीक है कभी कहो जी बंद करो अपने इन बातों को चलो ठीक कुल मिलाके बाल को अब तक हमने दो टाइप पढ़ लिए तीसरी टाइप पर क्या मैं आ सकता हूं क्या तीसरी टाइप पर परमीशन दे सकते हो क्या चलो देओगे नहीं दोगे जब भी आँगा यह मांगनी पढ़ती है बस ठीक है यह उफलाइन की आदत है मैं परमीशन से वो कहते हाँ जी चलो जी तब जलता था आप यहां कैसे बोलोगे यहां तुम ही बोलोगे फिर मैं नहीं बोल पाऊंगा चलो भई तो आप देखो टाइप 3 की बात बोलूँ टाइप 3 की मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है आप कमेंट करो हमें अच्छा लगता है पर जब काम की बात चल रही हो उसको तो उतने ही ध्यान से सुनना सिर्फ कमेंट में मत रह जाना क्योंकि कई बार ऐसी कोई बात मुझ से निकलती है जो पेपर में सीधी पूछ ली जाती है ठीक है और आप कहोगे यह बात हमने सुनी थी यह नहीं सुनी थी क्योंकि आप उस टाइम पर कमेंट लिख रहे थे ठ है छालो बाकी साधी नहीं हो और سाधी तो दैङंगे बात ऐसे हैं कि पापा की हो गई तो आपकी भी उसमें तो कोई बात ही नहीं है आपको तो mobile बी चलाने आता है computer भी आता है देख रहे हो वीडियो को तो मतलब वो तो मतलब आप में एक extra गुण तो ही उसमें तो कोई बात ही नहीं है चलो तो अगर मैं बोलू अगर मैं बोलू देखिए 3 2 6 5 4 1 5, 4, 1 अगर मैं देखू type 3 में type 3 में आप देख पा रहे हो क्या आप देख पा रहे हो क्या इसमें कुछ अगर आपसे कोई opposite पूछ ले तो आपके host उड़ जाने चाहिए इस type को देख करके और यह बात सही है host नहीं उड़े तो फिर आप सीखे होगे नहीं यहां host उडालो पेपर मत उड़वाना ठीक है तो चलो यहीं उड़ाने की कोसिस करता हूं मैं और आपने देखा यह टाइप 3 शुरू कहां से करें ना तो यह फस्ट है फस्ट क्यों नहीं है क्योंकि प्रस्ट कामन नजर आते हैं फस्ट में कोमन नजर आता है थर्ड में 3 कौमन नजराने चाहिए थे और दोस्तों 3 कोमन लिग जेता पिर तो यह पास यह हो jujata तो तीन कॉमन्ण तो हो नहीं सकते हुए तो फिर वही पात गूम के आ गई फिर तो वही पास लिख़ा जाएगा एसा ही ठीक है तो एचे नहीं सकता था से आ इस लिए फिर पहली टाइप कॉमन फैका दुबारा फैका यह फर्सคीरण यह यह पोगत फैका फिर दूर эт तो पही पासा माना जाएगा चैंसल तो उखोड़ दो यहां पर वो तो हम मानक पासे में बात करेंगे लेकिन ऐसा भी हो सकता है फैका और फैका दो बार तीन वह मैंसे एक भी कौमन ना है हर बार अलग-अलग अंका एहसा भी हो होती है तीन तीन टाइप से लग कुछ नहीं होता इसके अलावाद जो सेकंड टाइप क्लासिफिकेशन ऑफ डाइस करूं तो साधरन पासा सिंपल डाइस दूसरा मानक पासा और तीसरा ओंसा होता है ओपन डाइस ठीक है चलो तो अगर मैं देखूं कि अगर इस तरह के सवाल में हमारा आ जाए हमारा पेपर में आ जाए तो हम क्या करेंगे बच्चों को पूछेगा कि 6 के विपरीत बताओ और चेंगे श्मेन पाल की कुंझेों यूट्यीव यूटीव के कोई बताता है यャँ नहीं मुझे नहीं पता है कभी कभी टाइंग्या थीक है च्छे के व्परित बताओ तो पांच और सी En चार और डी ऑप्शन एक ठीक है तो सभी लिख रहा हूं मैं क्या हाँ च्छे के विपरीत बताओ अगर आपको इस तरह के ऑप्शन मिल जाते हैं तो आप सायद नहीं बता पाओगे नहीं बता पाओगे ऐसे ऑप्शन इसलिए कभी मिलेंगे नहीं ऑप्शन कैसा मिलेगा च्छे के विपरीत बताओ च्छे के विपरीत आप कहो जी मिल गए मिल गए उसका तो जुगार बताओ मिल गए मिल गए पहली बात तो मिलेंगे नहीं अगर मिल पर आप एक ही काम करो जब उसने नाम के सवाल दिया है तो हम भी घगवाण की नाम पर उत्तर लगा के आते हैं और इसके अलावा दूसरा उत्तर हो नहीं सकता, मैं आपको बता रहा हूँ, देखें, ऊपर वाले पासे के अपोजिट, ऊपर वाला, सामने वाला, ये ही तो है, इसमें सामने वाले के अपोजिट, सामने वाला, छे के अपोजिट, चार, और इसका उत्तर, चार, ऐसे आप लगा के आ जाओए, लेकिन, बफरिंग तो नहीं औरी मुझे ऐसे में बाल ऐसी है पीच हैं क्या हो रही है वोई थी बच्छों बफरिंग तो नहीं हो रही क्या यार देख लो बता दो भीया मेरे अब महनद कर रहे हैं और फिर आपको मजा ऐसे तो ऐसे मिलेंगे नहीं अगर मिल जाएं तो फिर आप यह जुगाड़ वाला तरीका ऊपर के ऊपर सामने के सामने चाहिए तीसरी टाइप में यह दिक्कत आते हैं यह वहीं दिक्कत आएगी ऐसी फास्ट और सेकंड टाइप एकदम आपको क्लियर है यह मानता हूं लेक मापको देगा एक और option 514 अ फिर आप क्या लगा फिर आपको क्या लगा देना चाहिए ख्याको यह फिर आपमे पर आप चार मत लगा यह जाना है चार पएकता है घिया tetip भी बच गया क्या बच गया और चार भी बच गया और क्या बच गया पांच भी बच गया एक से च्छा के तो पूछ भी रहे तीन और दो हो नहीं सकते फिर कोई सा भी हो सकता है फिर आपका option डी लगाके आप आओगे यह best उत्तर है इसका यही best है ठीक है और अगर यह ना मिले ऐसा भी तो हो सकता है कंडिशन सारी बता रहा हूं इसलिए ही तो बोला था आप कोरे का अगस बन क्या हूं क्योंकि यह बच्चे इस बात को सुनते नहीं और इस सवाल में गलती करके आते हैं टाइप 3 है बहुत बक्वास टाइप था बता दिया चार नहीं भी लगेगा बता दिया खीक है अब मैं आपको बोलूं कि अगर यहां दे दें आकड़े ुआ प्रियाप्त कि आप 4 लगा होगे यह यह अपने बोला कि यहुआ यह To आप क्यार लगा उगे मैं करोंगा और आद रखेना उत तर आप का डी होगा तर आपका डी होगा दिल्सलों वाले हैं तीनों टाइप बैस मैं आपको कुश्चन दिखाने वाला हूं तीन और चार वाले तो दोस्तों तीनों टाइप तो मैं आपको समझा चुका हूं बहुत अच्छे से बहुत ही अच्छे से उम्मीद करता हूं यहां से कोई कुश्चन आएगा तो आप पेपर में कभ हम भी करें हैं मैं आपको दिखाता हूं जादू जादु जादू आपने ग्याद को याद रहें? दूसरी लाद है था में कोई भी वी घौमन नंहों तो कैसे लगाते हैं हमारे कौन से में थे वह हो वैं बस जो धेंग रीजनिंग न कि करेंड्र्राइफ इसमें थे टाइपिंग में तो सलेबस थैयर ये था हाँ अक्की न दिये थे भाई करके और डाइस आ गए सही जगह है आ गए नहीं अक्की बुला लेता भी स्क्रीन पर चलो बड़ा तगड़ा साथ है उसकी वज़े से आप वीडियो देख पा रहे हो यहां पर बहुत महनत करता है रात सब्सक्राइब हो चलो कोई बात नहीं ठीक है अगली क्लास कब बाली दस बजे हैं मैं किया थिक है यू सब्सक्राइब तो आपको साइथ ना भी लेनी पड़े पर आप एक बार देख सकते उसमें दूसरा चैप्टर शूरू होगा उनका तरीग अलग है पढ़ाने का में से सब्चराइंगे थिए वह घ名 होगी वह सो हाँ वाथ थाइन है तो आपको आपको वहां भी एक बार देख सकते हो कि आपको मुझसे पढ़ना या उन से पढ़ना ये ट्राइब कर सकते हो ग्यारा बजे नहीं तो दिल्ली पुलिस वालों को नहीं लेनी और कंप्यूटर की क्लास ऐसा ही वाले ले भी सकते हैं क्योंकि एक कुश्चन हंड्रेट परसेंट जी के मैं पूछा जाता है और वह उसी क्लास से फसेगा वह आपकी मर्जी आप लेना चाहो यह नहीं एक कुश्चन के लिए आप अदग हंटा बरबाद करना चाहोगा यह नहीं वह यूफियास यह वाले पर इतना जरूर है 100% फस जाएगा एक ही कुश्चन आएगा यूपियास यह वालों को चलिए बाकि अंटी सी अगया वाले वच्चे कंप्यूटर की क्लास ले वह लें अच्छे थीस कंप्यूटर पूछा जाता है उसके बाद दोस्तों बारे से क्लास है एक से दो हमारी क्लास है पॉलिटी की और दो से तीन है जॉग्रेफी की और दो से तीन नहीं है मतलब तो 40-40 मिनट के बीच में ब्रेक विए 20-20 मिनट का आपको पानी पीना है वो कर सकते हो देखिए अब हमारी रिविजन का कब टाइम होगा हम नोट्स कब पढ़ेंगे दोस्तों पांच बजे के बाद हमने आपको खली छोड़ दिया चार से पांच क्लास होगी सात बजे जो आज की खिलास के फटा फट हमें याद है नहीं और क्विज आएंगी कॵिज ददस कुश्यन है समय आप टेस्ट दो आपकी रंक क्या चल रही है आज की क्लास का ही कुईज है माल लीजिए ठीक है मैं तो कुईज आएगी नहीं वर्क सीट आएगी थोड़ा सब वर्क कर को आइंगे वह सारा ही रिवाइज कर लो बुक पढ़ने की जरुरत है क्या जरुरत तो नहीं है जरुरत तो नहीं चोड़ेंगे क्यों कि हम भी तो बुक सही दे रहें ठीक है और आप से ज़्यादा वड़िया भूक हमारे पहला ही सवाल है तीन पासो वाला मैं लेके आया हूँ क्या भाइट पर आपको सही दिख रहा है एक बार बता दो ना कमेंट करके मैं रेड ले लेता हूं पैन रेड बढ़िया चलेगा देखिया नीचे घं की तीन इस्थितिया घं पासा कुछ भी डाइस अंग्रेजी में व अक्षर एन के विप्रीत फलक पर कौन सा अंख होगा कौन सा अक्षर होगा दोस्तों यह जितने भी चमक रहें यह कभी 6 से ज्यादा नहीं हो सकते कभी सोचो एस जड़ तक की हो जी एबी सीडी तो तो आपको मैं दिखा दू यह 6 कौन कौन से सबसे पहले ऐसे में यही दे लिखत नहीं है पीक्यू एन पीजेड आर साथ वह मिलेगा यहीं कभी और नहीं तो फिर एक्जामनर के मार देना अगर उसने दिया तो पीजेड आर क्या हो गए 6 नहीं अभी पांच हुए एक और बच गया होगा फिर वह कौन सा है एस हो गए सा क्या सारे यहीं मिलेंगे जैए 6 मिलेंगे कोई से भी अबी सीडी नहीं कभी सोचो ऐबी सीडी वी तो होंगे जी कहीं अरे यह बहुत बढ़िया मुझा ऐसे डाउट आते हैं तुम्हारे मन में मुझे तो सुनके सी और बच्चों भी आएगई इसलिए मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं यह यह अब देखिए पी-क्यू-एन-पी-आर-जेड दोनों में common क्या है पी आप क्यों देखिए हम इन दोनों से करें हल इन दोनों से आपको जब भी तीन वाला पासा हो चार वाला हो छे वाला हो कितने कभी होती इन चार बस इससे ज्यादा मिलते नहीं है पांच भी मिल सकते हैं तो दोस्तो तो फिर आप क्या करोगे तो आपको एक ही काम करना है क्या काम करना है तीन वाला हो चार वाला हो पांच वाला हो छे वाला हो कुछ भी हो आपको दो पासो से ही काम चलाना है दो पासे कौन-कौन से जिनमें 1st ंटाइप लग रही हो क्योंकि 1st ही क्यों जी क्योंकि 1st से हम किसी भी अंग का opposite देख सकते हैं 1st ही ऐसी type है जो किसी भी अंग का opposite देख सकते हैं आप के 2nd type नहीं लगाएंगे जान बूज़ कर वो उत्थर भी आ रहा हो में होसकता है इन दोनों में वी लग रही हो इन दोनों में लगई हो तो आप कोई से बहुत्तर लिया उसको बिलकुल आग लगा दो इसमें, कोई जरुट nhi, काट के फैक दो अपनी लाइब से, ठीक है, और आप कर रहे हों कि first type तो इन दोङ में भी लग सकती है, z common है बस, तो जहाँ एक ही चीज common है, एक ही चीज common है, वहीं first type होती है, तो भाई ये भी हो जायेगा, तो कुछ बच्चा second और third से करेगा कोई बच्चा first और second से करेगा क्या first और third से भी किया जा सकता है इसको PQN, NSJ हाँ जी इन दोनों से भी कर सकता है कोई बच्चा और उत्तर में फरक नहीं आएगा एक भी उत्तर में फरक नहीं आएगा Second की कभी कोशिस मत करना, भूल कर भी, तो first type का क्या करते हैं, P common है, और फिर हम, उल्टे हो, सीधे हो, वो आपके उपर depend करता है, P, Q, N, और फिर मैं इधर देखूं, P, Z, R, तो N के opposite R, Q के Z, और P के कौन सा होगा, जो इन में से नहीं आया, वो है S, तो P, K, S, सारे मिल गए की नहीं, और आपको किसका चाहिए, N का, तो ये तो खरा है, A option, आपका सही हो जाएगा, तो किल मिला करके, clear हो गई है, हमें ये बात, बहुत ही आसानी सा, और कोई बच्चा इससे भी करेगा, मैं इससे भी करके दिखा दूं क्या, मैं इससे भी करके दिखा देता हूँ, कौन कौन से से, सेकिंड और थर्ड से, क्या उत्तर में फरक नहीं आरा, क्यूं आएगा भीया, क्यूं आएगा, जो बोल दें नहीं आएगा, तो बिलकुल आप यकीन करो, नहीं आएगा, अगर कहीं आ रहा है, तो उस एक्जामनर में खोटेज इसने पेपर में दिया है, फिर आपका वो सही, उसको दोनों यूत्तर करने पड़ेंगे, जो दो आ रहे होंगे, ठीक है, यही रूल है, तो जेड की, जेड आर और पी, जेड एन और एस, पी के एपोसिट स, आर के एन, और हमें एन के पूछा है, तो भी तो आ रहाया, कोई बच्चा second, third से करे, कोई बच्चा first और third से करे connect, तो इनके लिए भी बता दू, common क्या है दोनों में, common दोनों में क्या है, इन दोनों में एन न है, जी इन दोनों से कोई बच्चा करेगा तो पी क्यू एन एसे तो लिखेगा यह समझता तीन कोश्चन के प्रेक्टिस करा दी से एक कुश्चन है एन एस जेड़ एन अब आप से कुछ पूछा क्या है यहां क्या गलत हो गया क्या हमें किसके पूछा है हाँ दोनों में पी क्यूण हा था सौरे मैंने गलत ही खरिए जदा अवस में आ गया सुरुआाथ एन से होगी बच्चों एन पी क्यू और यहां पर भी एन एस जैड़ क्यूट एक पी के एस और एन के क्या होगा एन के आ एक आयगा जो किसी में नहीं ड्याया voudे जोक्कि होगे आपका उत्तर में कोई फरक नहीं पड़ेगा यह पीडियेफ में आपको नीचे दूंगा मतलब यह आपको एप पर मिल जाएगी कौन सा रोजगार विजन की तो डाउनलोड कर सकते हो ठीक है अभी कुछ पैन कार्ड डेट अब बढ़ता लगा लग बैंक वाले अब्जेक्शन लगाने को बैठ जाएंगे अब उसकी सरदर्दी हो यह खुलवाएं ना खुलवाएं ऐसे चलन दे चलो देखते हैं क्या हो रहा है क्या होगा हो भी पाएगा हमसे नहीं नहीं तो जिस दिन भी अगर जो मतलब प्रीमियम टीचर है ना मालीजे के लास सर हैं या जोगरिफी के सर हैं वह कहते हैं कि सर हम यूट्यूप पर नहीं पढ़ाएंगे क्यों हमारा मैटिर्यल यूनीक होता है पेपर में फसाने वाला होता है इसलिए हम सिर्फ ऑफ-लाइन में ही पढ़ाते हैं या फि आप से कुछ जुड बोला है बैस्ट टीचर जोगर फीके पूरे मुखर जीनगर का हर कोचिंग सेंटर जानता है कोचिंग सेंटर का मालिक जानता है नवनित सर ठीक है चलो पर चलिए कोई बात नहीं एक घंका चार इस्थितियों को नीचे दरसाया गया है यदि उपरी सत सते पर छे हो तो इसके निचली सते पर क्या होगा दोस्तों चार फलक हैं बिलकुल सेम टू सेम आप वही टाइप लगाओ और उत्तर लियाओ कोई से भी दो पासे लो और काम कर दो ठीक है उत्तर आ रहा है वच्चों का क्या रहा एक आरा जात्तर का तो एक ही आरा होगा के लिए तो छोडूं कुछ देखिए इन दोनों से कर सकता हूं किया मैं इस सवाल को कर सकता हूं जी एक ही कॉमन नहीं दो एक और दो कॉमन है एक और दो उपरी स्टह पर हो तो उसके निचले सथए पर तो यह वपरी थी पूछता है कभी सोचो यह क्या हो गया उपर और निचले तो इन दोनों से कर दिया इन दोनों की जरुरती नहीं पड़ी और आप चाहो तो कोई से और दोनों से कर देना उततर यही याएगा त्योंकि here से ज़्यादा नहीं होंगे ठीक है और च्छे होंगे तो आप कर देंगे सी के पीछे क्या आएगा पहले देख लेगा च्छे कौन था मैं बता दू इसको कुछ बच्चे कह रहे हैं और मैं बच्चों की बात तो गिराइए नहीं सकता देखे में अब इन करवा देता हूं आपको यूही कैसे कर वादू जी यह उपर का क्या यह यह तो दो कमन दो एक जैसे हो गए तो यह तो चलेंगे नहीं इन दोनों को देखूं को सिस करके पहले दो तो नहीं चले इन दोनों में एक सा कोई common है क्या आप क्या हुए इन में तो common नहीं आप क्यों ट्राइंगल है तो सही अरे ट्राइंगल के अंगर एक और ट्राइंगल या लगा करती है यह भी common नहीं है तो क्या फिर मैं और कोई से दोले सकता हूँ। इन दोनों से कोसिश करूं। तो आपने देखा इनमें है कौनसी चीज़ कॉन्हें है इस सर्किल अब हो जाएगा हम मारा सवाल हमें किसह कचा सर्किल का ही चाहिए मिझे- की बिजरू या करती है और छटी कौन सी है जो इन दोनों में नहीं है इन दोनों में नहीं है वो कौन सी है बताओ तो सही मेरे को यह वाली है कि नहीं है तो उत्तर कौन सा हो जाएगा भी कितना आसानी से हमने कर दिया मुझवा नहीं कर दिया मुझवा नहीं कर दिया तो यह सारे सवाल आ पूछा गया कोई दिक्कत नहीं है यूपी ऐसाई वाले भी सवाल उठा लेना एक प्रिविश येर का आपका चुट जाएगा पासे का तो भाई फिर मेरा पढ़ाने का कोई अर्थ नहीं है ठीक है कोई भी अर्थ नहीं है अगर मैं मतलब आप से कुश्चन चुट गया तो आरत पासे के 4 बार घूमया जाता ए पैका जाता उसकी कोई 4 При स्थिति ए फेकर ना वह पढ़ाने वाले पुढ़ा मता दोगे आपको एप पर भी मिल जाएंगे वहां पर आप अपने आप उत्तर देख लेना मैं अंसर सी डलवा दूँगा इनके साथ चलिए बहुत सही है बहुत सही है अब देखें नीचे एक ही पासे की चार प्रारूप दिखाए गए हैं क्या यह सवाल ऐसा ही था जो बिल्कुल है हा अगर एक दिख रहा है तो उसका योग जो उसके साथ है मानक पासे टाइप कुछन पूछना चाहरा है आप से तो नीचे दिए विपरीत फलकों का योग साथ है तो देखिए अगर यह होता मैं इससे बता रहा हूं आपको पहले पांच है तो पांच के अपोजित्व में कि गलत हो गया अब आप देखो चार हैर यहां तीन है चार हैर यहां तीन है तो आप समझ जाओ कि भाई यह भी नहीं हो सकता क्योंकि चार के साथ तीन यहां आना चाहिए था और हमें दिखना नहीं चाहिए था और आप देखें च्छे और एक तो यह भी गलत है क्यों गलत है तो कुछ है कि अपोजिट होना चाहिए एक वो खुद कहा रहा है इसलिए तो इसका उत्तर सिर्फ और सिर्फ यह एक है ऐसा यहां पर कोई भी नहीं आ रहा है तो एक थोड़ा अलग सा हो गया ना कॉश्शन आसान है पर अलग है ठीक है अलग वाले का आपको उत्तर चाहिए कौन सा अंक होगा कौन सागा देखो सब को और स्पहइब हो यह दो सबिस्ग होगी चार आ चार आ और चार आ रहे है तो से में यहां था यह शांतोतलर है जिसमें भी तरहें यहां भी फिक्स रहेगा यहां भी नीचे दिए पासे के तीन प्रारूप और तुसमें भी सेम होगा वही आपका उत्तर है ठीक है तो इस तरीके से आपको देना इसका जवाब और बाकि अबमें दिखा दू पांच कैसे हैं नहीं हो सकता विपरी ऊंसा ना नść मेरे को तीन नहीं हो सकता दो टीन यहां कट गए ठीन तो पहले ही काट ओफ लाइन का मज़ा देने वाला हूं तो ओफ लाइन का थोड़ी सी टॉंटिंग तो चलेगी ठीक है उससे मत घबराई है वह आपके लिए जरूरी भी है मैस और रीजनिंग में आपका भी बोर नहीं होंगे ऐसी मेरी गोशिस रहेगी ओके दोस्तों थोड़ी लंबी किलास